इस ब्लेटेन के पेश करदा है काका जी वेडिंग मॉल विमन्स एक्सक्लियूजिफ मोती गली चौमहला पालस रोड हैदरबार हादा बीबेन न्यूज में आपका इस्तिखवाल है मैं हूँ मौसन शुरुआत करते हैं हेडलाइन से आस्मान छूती प्यास की खिमत से आमादमी परिशान हैदरबाद में चालिस ता असी रुपए हो रहा फरोग्त आज 51 दिन भी जारी रही आटीसी की हरताल जेईसी कनवेनर अश्वत थामा ने आटीसी मुलाजमिन से क्या इजहारे तशक्कुर करीम नगर को बीच तयार करने वाले जिले में किया जाए का तबदीर चिंता कुंटा में पार्टी दफ्तर के मौएने के मौखे पहर वजीर इटला राजिंदर का बयान हैदर बाद में सेहत के लिए बेदारी दौड का हैथ इमार रहासदी वजीर से निवास कौर ने दिखाई जखंडी प्रियासती वजीर रोड एंड बिल्डिंग्स प्रशांत रिट्डी ने किया हिदरबाद मेट्रो में सफर मसाफिरों से मेट्रो की खिद्मात के बारे में की दर्याफ्थ और कॉंग्रेस लीडर हनमन्त राउ ने लगाया बीजेपी पर इल्जाम कहा इक्तिदार के लिए बीजेपी जहमूरियत को कर रही है नजल अन्दास और अब खबरों की तफसीली सबसे पहले बात करते हैं प्यास के खिमतों की कुछ तीन खिमतों में कमी होने के बाद प्यास की बड़ती खिमतों फिर एक बार आम आदमी को रूलाने लगी हैं शहर हिदरबाद में पिछले कुछ दिनों से प्यास और टमाटर की खिमतों में बेतहाशा इजाफा देखा जा रहा है इस स्लसले में देखिए हमारे नुमाइंदे खास मुहम्मद शहबास की ये रिपोर्ट मुल्क भर में महंगाई की वज़े से अवाम परिशानी का शिकार है सबजियों की खिमते आस्मान को छू रही है खास तोर पर प्यास और टमाटर की खिमतों में तेजी से उच्छाल देखने को मिला है हदरबाद की सबजी मंडियों के बारे में बात करें तो यहां प्यास के साथ साथ सबजियों की खिमतों में भी इजाफा देखा जा रहा है बीवियन के नुमाइंदे खास मुहमद शेबास ने शौरह रहाद के सबजी मंडियों का चायसा लिया इस दोरान पता चला कि टमाटर 25 ता 30 रुपए फी किलो फरुख्त हो रहा है जबके प्यास 40 से 80 रुपए फी किलो फरुख्त हो रही है वहीं दीगर सबजियों की खिमतें भी आसमान से बाते कर रही हैं जिससे आम आदमी और मतवस्त तबखा काफी परेशान और फिकरमंद नजार आ रहा है आईए बात करते हैं आज की महिंगाई पर जी हाँ महिंगाई जो इस खदर यहां पर बढ़ी है जो राश्यत लंगान के में बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो जरूरी चीज होता है पकाने के लिए जिहां एक दुबखता इसाता कि घर में लेडिज जब प्यास होती है प्यास जब कारते हैं तो सारे बच्चे रोते हैं लेकिन आज ये लिए ओख आ चुका है कि जो खरीदा जो खरीदा जाता है वो अदमी आज यहाँ पर प्यास खरीदने के लिए रोना बाखी हो गए आईए इस सिल्जले में कुछ यहाँ पर के कुछ लोग से बात करते हैं कि आज क्या यह प्यास काज क्यारेट है सावज यह बतर क्यारेट से पच्छास रुपे चर्णा सर कल है सो सर 45 रुपिस 46 रुपिस था नमबर एक प्यास जो है सो 100 रुपिस आज खरीदी हुआ मार्गड में पुरानी जो प्यास बोलते बार्शी को जिसके लिए होना पड़ता बिरियानी को वो 100 रुपिस आज खरीदी हुआ तक यहां पर प्यास का रेड़ है लेकिन आप देखना यह है कि कब इसका खात्मा होगा या कब यह कम होगा है जिसका रेड़ जिसकी वैसे आवाम कुछ शान्ती मिलगी शेर हिदरबाद के बाज़ारों में प्यास की मियार के हिसाब से उसकी खीमत तैक ही जा रही है छोटी प्यास 40 रुपए तो बड़ी और सूखी बहतरीन प्यास 80 से 100 रुपए की लोगी फरुख्त हो रहा है तो अभी यह बढ़ींगा या इससे कुछ आप कुछ कम होने के चांसे ने ने मालम होता तो चांसे कुछ भी ने मालम हो रहा है प्यास की बढ़ती खीमत से परिशान आम आदमी इन आस्मान चूती तरकारियों की खीमतों के लिए मर्कज की मोधी हुकूमत को जिमेदार ठहरा रहा है और खिंतों में खाब उपाने के लिए हुकूमत से अपीर कर रहा है पचास रवे किलो प्यास है तेमाटा है पची सरवे किलो और उसी तरह सर आनाज है आपका राशन है हर चीज महंगा सर लेकिन यह कब से वह अशर जब से मोधी सरकार आई है जब से ऐसा हुआ है प्यास के बाद सबसे ज़्यादा इस्तिमाल होता है टमाटार और टमाटार भी बाजार में 25 ता 30 रुपए फरोग्त हो रहा है तरकारियों की इन पर्दी खींतों से सिर्फ खरीदार ही नहीं बलके तरकारी फरोग्त करने वाले भी परेशान नजर आ रहे हैं साट रुपए फरोग्त करने वाले आदमी आज कल जीना बहुत मुश्किल हो सरकार इस चीज के लिए देख रही है पबलीक को सरकार को सरीफ तवज्जु ने दे रही पबलीक को मिलनाडू बैंगलूरू के हलावा मुख्तलिफ मकामात पर प्यास की खिंतें आम आदमी को रुलाने दगी थी तब दिल्ली के अर्विन के इचरिवाल सरकार ने स्पेशल काउंटर्स लगा कर सस्ते में प्यास फरोग्त किया था वहीं आज से आंदर पदेश के 85 राइतू बाजारों में जगन हुकूमत की जानिब से अवाम को प्यास की बर्ती खिंतों से राहत पहुचाने के लिए सबसीडी पर प्यास फरोग्त किया जा रहा है जी हाँ आंदर पदेश में हुकूमत की जानिब से राइतू बाजारों में 25 रुपए फी किलो के हिसाब से प्यास फरोग्त किया जा रहा है पड़ोसी रियासत को देखने के बाद शायद आवाम का हमेशा भला चाहने वाले वजिर्याला केसियार भी रियासत तलेंगाना के राइटू बाजारों में ऐसी कोई पहल की शुरुआत करें क्यूंकि ताजरीन और माहिरीन का कहना है कि प्यास की खीमतों में आने वाले दिनों में मजीद इजाफे के इमकान है प्यास को लेकर आज यहां पर हम लोग आए थे खासटों पर यहां पर तरकारवी काफी महिंगाई आपको देखने में आया आया है यहां पर और सबसे ज़्यादा प्यास जो महिंगी थी उसके बारे में हमने काई काई लोग से हम यहाँ पर बात किये हैं सारे लोग तो यह करें कि आगे भी इसका महिंगाई बर सकती इस पर जो रोज के जो 300, 200 या 500 रुपे कमाने वाला किस तरीके दे अपना घर सलाया जाए सारे लोग यहाँ पर पर परिशानी का इज़ार करते हैं कि प्यास को लेकर क्यामरा परसन अकबर एमत के साथ मैशे बास बीबेल नियूस हैदरबाद टी एस आरटी सी मुलाजमीन के अपने मतालवाद को लेकर हरताल आज 51 दिन भी जारी रही आरटी सी की हरताल पर तेलंगाना होकुमत की जानब से कोई मुझबत रद्धे अमल ना मिलने पर मुलाजमीन की जए एसी की जानब से आज रियासत भर के बज़ रिपोस के सामने खामोश एतिजाज किया गया इस खामोश एतिजाज में RTC की खातून मुलाजमीन ने हिस्सा लिया जिनके हातों में प्लेकार्ट थे उन प्लेकार्ट पर RTC को बचाने का मुतालबा किया गया टियस RTC JAC के कनवेनर अश्वत्थामा रेड़ी ने 15 रोस तक मसलसर हरताल जारी रखने के लिए RTC मुलाजमीन का शुक्रिया अदा किया उन्होंने खवातिन मुलाजमीन की तरफ से M.G.P.S. में किये गए इतिजाज को कामियाब खरार दिया गोर तिलब है कि RTC मुलाजमीन हरताल जारी रखे हुए हैं क्योंकि मुलाजमत की बहाली की पेशकश पर हकूमत की जानब से कोई रद्यमल सामने नहीं आया है ताहम अश्वत्था मरेड़ी ने उमीद जाहर की है कि वजियाला के चंदर शेकर राओ T.S.R.T.C. हरताल पर सही और मुनासिब फैसला लेंगे कवे नामे में फिला लेंगे एक ब्रेक मुलाखत होगी इस चोटी से ब्रेक के बाद